एवरीवन, सो गाइस आज हम बात करेंगे एक कॉन्सेप्ट के ऊपर जिसमें हम अपने इस कॉन्सेप्ट से automatically packing list for the team person और एक bill receipt copy to the client automatically generate कर लें। सो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट कुछ इस तरह वर्क करेगा कि आपको जस्ट इस पे सिस्टम्स पे एंट्री करनी है। सो बीइंग आपके पास एक सपोज एक रिटेल शॉप है और वहाँ पे आपके पास कस्टमर आते हैं कि आपको कुछ मटेरियल चाहिए आपसे। तो बेसिकली जो इस तरह के कस्टमर्स होते हैं वो बल्क में आपसे बाय करते हैं, तो बल्क में डील जो होती है वो इंस्टेंटली प्राइस फिक्स्ड डील होती हैं। तो मैं एक एग्जांपल करके दिखाता हूँ आपको कि ये सिस्टम ओवरऑल वर्क कैसे करेगा। सो बेसिकली मैंने कुछ ट्रायल्स किए हुए हैं तो इसलिए वो ऑटोमेटिकली ऑर्डर आईडी 1022 दिखा रहा है। सो मैं एग्जांपल ले लेता हूँ कि सपोज मेरी एक शॉप है AFP retail shop, और इसमें बेसिकली जो सेल्स ऑर्डर है वो शैलेंद्र बना रहा है और जो क्लाइंट का रेफरेंस है सपोज मुझे राहुल से मिला है, राइट। एंड जो पेमेंट मोड रहेगा वो कैश में रहेगा या जो भी आप डालना चाहें। उसके बाद है सेकंड की क्लाइंट का नेम क्या है, तो बेसिकली एक ड्रॉप डाउन लिस्ट हमने बना दी है यहाँ पे, तो वहाँ से वो ऑटोमेटिकली क्लाइंट की नेम उठाएगा। LR की कॉपी ये लास्ट एंड प्रोसीजर है, जब हम एंट्री करेंगे तब डिफाइन करेंगे। ट्रांसपोर्टर का नाम क्या है, नंबर ऑफ पार्सल कितने रहेंगे, ट्रांसपोर्टेशन चार्ज क्या रहेगा, ये एंड का पार्ट होगा। सो बेसिकली हमने बेसिक इन्फॉर्मेशन पंच कर दी and according to the client requirement हमने हमारा एक आइटम मास्टर है, उस आइटम मास्टर के रेफरेंस में हम यहाँ पे ऑटोमेटिकली ड्रॉप डाउन से आर्टिकल रिट्रीव करेंगे। तो सपोज वो कहता है कि मुझे कुछ इस तरह के आइटम्स चाहिए, तो मैंने वो इंस्टेंटली ड्रॉप डाउन से रिकॉल कर लिए एज पर जैसे क्लाइंट हमारे को बोलता रहा वैसे ही, राइट। अब हम बात करते हैं इसमें क्वांटिटी के एंड रेट्स की। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो बेसिकली क्वांटिटी है वो क्वांटिटी सपोज कस्टमर ने बोला 1500 पीस के कर दीजिए, 1000 पीस के कर दीजिए, राइट। तो इस तरह हम ये क्वांटिटी डबल फिक्स कर लेते हैं एक बार ना, तो ये हमने एंट्री पंच कर दी। अब बहुत से केसेस में ऐसा हो सकता है कि इस क्लाइंट ने मेरे से पहले भी कई बार मटेरियल बाय किया हो, तो उस टाइम पे क्या प्राइजेस फिक्स थे वो प्राइजेस हम यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक बार रिट्रीव करा लेते हैं। तो वो कैसे होगा, आपने देखा हमने यहाँ पे आर्टिकल डिफाइन कर दिया, क्लाइंट का नेम। अब जस्ट प्राइजेस पे क्लिक करूंगा तो मेरा कोड एग्जीक्यूट होगा और बैकएंड में अगर मैंने इस क्लाइंट के किसी आर्टिकल का ऑलरेडी हमने मटेरियल इसको दिया हुआ है तो उसकी जो प्राइसिंग होगी वो देखेंगे आप ऑटोमेटिकली रिट्रीव होकर आ गया। बट इसमें से 2-3 आर्टिकल ऐसे हैं, दो आर्टिकल जिनका कोई प्राइस उठ के नहीं है, that means कि हमने वो मटेरियल उसको अब तक नहीं दिए, पहली बार हम दे रहे हैं, तो हम यहाँ पे उसको प्राइसेस डिफाइन कर देते हैं, राइट गाइस। तो ये हमने प्राइसेस डिफाइन कर दी और ये ऑटोमेटिकली हमारे पास एक रिसिप्ट बन गई है। अब हम इसमें क्या करेंगे, बेसिकली अब हम ट्रिगर रन करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारी जो टीम है जिसमें हमने व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं, उसमें जो टीम मेंबर होगा उसको एक रिसिप्ट बन के चली जाएगी पीडीएफ की ये मटेरियल है इस क्लाइंट का, इसको पैक करो। बट बाय कंडीशन उसको ये जो प्राइसिंग है वो दिखाई नहीं देगी उसमें, वो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। उसको जस्ट क्लाइंट का नेम, राइट, और ऑर्डर नंबर क्या है, क्या आर्टिकल है और ये इमेज दिखाई देगी। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मैं सेव पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे मैं भी उस ग्रुप में ऐड हूँ, तो मैं इंस्टेंटली आपको दिखा पाऊंगा। जैसे ही मैसेजेस शूट होंगे तो अभी के केस में मेरा कोड एग्जीक्यूट होना शुरू हो गया, वो पीडीएफ बना रहा है as you can see in the toast message. So basically जैसे ही पीडीएफ जनरेट हो जाएगा हमारा सिस्टम डेटा भी रीड कर लेगा, रिकॉल कर लेगा बैकएंड में, और आप देख पाएंगे कि सिस्टम ने ईमेल और व्हाट्सएप बेसिकली भेज दिया है जो हमने बैकएंड में ईमेल आईडी या व्हाट्सएप आईडी डिफाइन की होगी, राइट। जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा
ऑटोमेटिकली सिस्टम ब्लैंक हो जाएगा, राइट। तो मुझे एक मैसेज आ गया है, मैं एक बार आपको भी मैसेज दिखाने की कोशिश करूंगा। सो बेसिकली मैं व्हाट्सएप पे चलता हूँ। सो गाइस ये आप देखेंगे पहला एक मैसेज है मेरे पास, राइट, और ये दूसरा मैसेज है। तो बेसिकली पहले मैसेज में हम आपको ऑर्डर आईडी दिखा रहे हैं 1022 था। तो बेसिकली दो तरह के व्हाट्सएप शूट हुए हैं इसमें, क्लाइंट को भी गया है और हमारी टीम को भी गया है। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि जो इनवॉइस कोरियर स्लिप है ये बेसिकली हमारे क्लाइंट्स के लिए है, तो सो that कि जो भी पर्सन इस ग्रुप आईडी में इन्वॉल्व होगा वो ऑटोमेटिकली इस इनवॉइस को आगे क्लाइंट तक पहुंचाएगा। तो अगर मैं इसको ओपन करके दिखाऊं तो आप देख पाएंगे, तो जो पर्सन है राहुल बेसिकली वो इस ऑर्डर को लेकर आए थे, SMARTITBOX कंपनी का नाम है। तो उस ऑर्डर में क्या क्या था वो डिफाइंड है with images and total overall value क्या है वो भी हमारे यहाँ पर आ गई है, राइट। अब हम बात करते हैं दूसरे वाले केस में कि जो पैकिंग का गया होगा क्लाइंट को वो कैसे गया है हमारी टीम को। तो आप देखेंगे packing list request, so new sales order packing receipt has been generated, request you to kindly pack the material as soon as possible. तो मैं इसको करके दिखाऊंगा। इसमें आप देखेंगे कि बेसिकली जो मटेरियल होगा या जो कॉपी होगी उस कॉपी में आपको सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी और आर्टिकल दिखेगा instead of pricing and all. तो आप यहाँ पे देखेंगे ये हमारी ओपन हो गई फाइल जिसमें बेसिकली सेम वही डेटा आ गया हमारा, राइट। आइटम क्या है, आइटम कोड, क्वांटिटी कितनी है और इमेज। तो हम जस्ट इतना ही डेटा अपनी टीम को शेयर कर रहे हैं, उसको प्राइसेस से कोई मतलब नहीं है। तो इस ऑर्डर आईडी के रेफरेंस में वो मटेरियल पैक करेंगे एंड then हमारे को फर्दर इन्फॉर्मेशन पास करेंगे। मैं अभी सारा क्लोज कर देता हूँ। वापस चलते हैं एक बार अपने सिस्टम पे, तो आप देखेंगे ये आईडी ऑटोमेटिकली नल हो गया, right, clean and new ID automatically generate हो गई।
अब मैं आपको कुछ डेटा दिखाता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे ये PDF records करके है, तो इसमें एक समराइज्ड डेटा हमारा ऑटोमेटिकली स्टोर हो जाता है। तो आप देखेंगे लास्ट जो ऑर्डर नंबर है 1022, ये AFP retail shop से गया है, किसका ऑर्डर था, पार्टी का नाम क्या है, राइट। तो ये एक कॉपी है जिसकी ऑटोमेटिकली कॉपी रेज होकर गई है क्लाइंट को। एंड यहाँ पर आप देखेंगे टोटल अमाउंट क्या है और एक कॉपी इसकी ऑटोमेटिकली पैकिंग लिस्ट कॉपी गई हुई है अपनी टीम को, राइट। तो अगर कल को अगर आप व्हाट्सएप में ऐड तो हैं ही, आपको मैसेज और ईमेल भी आता है साथ के साथ, बट अगर आप डेटाबेस में देखना चाहें तो आप यहाँ बैकएंड से भी देख सकते हैं। सिमिलरली मैं आपको अगर मेल भी दिखा देता हूँ तो इंस्टेंटली कुछ मेल शूट हुई है, ऑर्डर नंबर 1022। तो ये हो गया इनवॉइस कॉपी जो बेसिकली जो क्लाइंट को गई थी, राइट। एंड सिमिलरली अगर हम बात करते हैं second one is packing list जो हमारी टीम को गई है, जो मटेरियल को पैक करेंगे। तो instantly at the same time हमने दोनों पर्सन को, क्लाइंट को भी और अपनी टीम को भी डिफाइन कर दिया, असाइन कर दिया टास्क कि ये है क्लाइंट का नेम, ये मटेरियल हमारे को देना है, तो इसको आप फटाफट पैक कर दीजिए, राइट गाइज। वापस चलते हैं एक बार सिस्टम पे। अब हम बात करते हैं कि सपोज मटेरियल पैक हो गया, now it's time to हमारे को LR number, transporter name और सपोज पार्सल नंबर कितने, पार्सल में कितने नग्स हैं या क्वांटिटी हैं, टोटल ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस क्या हुआ, ये सब हम असाइन करेंगे। वापस चलते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे हमने ऑप्शन दिया हुआ है रिकॉल SO number. तो जितने भी सेल्स ऑर्डर आपने जनरेट किए होंगे वो सारे यहाँ पर ड्रॉप डाउन में दिखेंगे। आपने 1022 को रिकॉल किया तो आप देखेंगे आपका डेटा ऑटोमेटिकली फैच हो जाएगा। जितनी भी एंट्रीज हमने बेसिकली पंच की हुई होंगी सारी एंट्रीज हमारे यहाँ पे सिस्टम पर रिकॉल होकर आ जाएंगी। सिमिलरली उस आईडीज के रेफरेंस में हम आगे वर्किंग करेंगे, राइट। तो मैं एक बार फिर से आपको रिकॉल करके दिखाता हूँ, बीच में एक छोटा सा बग आ गया था सो that कि मैं फिर से आपको दिखा पाऊंगा। सो लाइक ये क्लीन कर दिया हमने। अब हम फिर से एक ऑर्डर नंबर 1022 को रिकॉल करेंगे जो हमने भी आपके सामने ही जनरेट किया था। 1022 को क्लिक किया तो हमारा सिस्टम ऑटोमेटिकली, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सारा डेटा ऑटोमेटिकली रिट्रीव करके दिखा देगा आपको। अब हम इसमें ट्रांसपोर्टर्स डिफाइन करते हैं। सपोज हरि ओम ट्रांसपोर्टर है ये, नंबर ऑफ पार्सल सपोज जा रहे हैं 12, ट्रांसपोर्टेशन चार्ज रहेंगे 2600 रुपीज़। ये एक डमी फिगर हमने पंच कर दिया। एंड now अब हमारे को एक LR की कॉपी भी अपलोड करनी है। तो LR की जो कॉपी है वो बेसिकली अपलोड करने के लिए हमने इसमें ऑप्शन दिया हुआ है अपलोड LR। इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक स्लाइड बार ओपन हो जाएगा जिसमें आप LR की कॉपी अपलोड करेंगे। तो वो LR की कॉपी, सपोज मैंने ये LR की कॉपी अपलोड कर दी, तो आप देखेंगे D10 में ऑटोमेटिकली वो LR की कॉपी का लिंक आपको दिखने लगेगा।
सेम LR की कॉपी के जब हम अपडेट करेंगे तो क्लाइंट को जब भी हम सबमिशन लेंगे तो क्लाइंट को जैसे कि आप देखेंगे सब सबमिट हो गया, सक्सेसफुल हो गया। तो आप देखेंगे यहाँ पे LR की कॉपी का एक URL आ गया and now it's turn to save the same data again. तो अब आप देखेंगे तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली ईमेल और व्हाट्सएप शूट होगा, बट इस बार जो ईमेल और व्हाट्सएप शूट होगा वो पैकिंग डिपार्टमेंट को शूट नहीं होगा, क्योंकि पैकिंग डिपार्टमेंट ने पैकिंग करके दे दिया। अब ये जो इनवॉइस जो शूट होगा बेसिकली वो क्लाइंट को और क्लाइंट वाले इनवॉइस वाले ग्रुप में ही शूट होगा। तो मैंने सेव किया, आप देखेंगे फिर से कोड एग्जीक्यूट होगा और हम दिखा पाएंगे जैसे कि PDF में आपने PDF records में देखा था ट्रांसपोर्टर नेम और पार्सल नंबर और TPT charges blank थे। नाउ अब ये सब भी ऑटोमेटिकली उसमें प्रीफिल्ड हो जाएंगे। That means कि एग्जिस्टिंग डेटा हमारा ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। जैसे कि आपने देखा टोस्ट में दिखा दिया ईमेल एंड व्हाट्सएप शूट। अभी सिस्टम जैसे ही सारे प्रोसेस कंप्लीट कर लेगा तो ये ब्लैंक हो जाएगा। तो आपने देखा ये ब्लैंक हो गया। एक बार देखते हैं PDF records पे, तो आप देखेंगे ये इस तरह का PDF record generate हो गया 1022 का, और हमारे को इसी सेम आईडी में सारी इन्फॉर्मेशन फिर से पंच होकर आ गई। जैसे कि लास्ट में अगर हमने देखा था तो लास्ट में सारी इन्फॉर्मेशन नहीं थी क्योंकि उसमें LR copies, transporter, number of nugs और ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस का ये सब मिसिंग था। अभी ये ऑटोमेटिकली फिर से आ गया। अभी चलते हैं एक बार फिर से ईमेल वाले पार्ट पे, तो मैं आपको दिखा पाऊंगा कि फिर से एक ऑटोमेटिकली बिल की कॉपी पुश हुई है। तो आप देखेंगे यहाँ पे 1631 है, यहाँ पे 1637 पे से फिर से इनवॉइस की कॉपी पुश हुई है। तो यहाँ पे लिखा जाएगा इनवॉइस रिसिप्ट अपडेटेड। क्या अपडेट है तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे जो भी ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस या ट्रांसपोर्टर का नेम, नंबर ऑफ नग्स क्या थे, वो सारे ऑटोमेटिकली इसमें अपडेटेड आपको यहाँ पे मिलेंगे, as you can see in the PDF। Similarly same PDF आप अपने मोबाइल से भी एक्सेस कर पाएंगे। But the most important और स्मार्ट वर्किंग is that कि इसमें जो लिंक है उस पर अगर आप क्लिक करते हैं then the same link will automatically open by the any smart device, और जो LR की कॉपी आपने बेसिकली इसमें अपडेट की है वो आपको दिख जाएगी। तो अभी मैंने LR की कॉपी में ये जस्ट इमेज अपलोड की थी तो वो इमेज हमारे को नीट एंड क्लीन दिख रही है, राइट। अब मैं एक बार आपको फिर से व्हाट्सएप पर लेकर चलता हूँ सो that कि मैं आपको दिखा पाऊँ। सेकेंडली जो बेसिकली व्हाट्सएप शूट हुआ है वो इनवॉइस वाले ग्रुप में व्हाट्सएप गया है और इनवॉइस वाले ग्रुप में गया है invoice receipt updated, invoice receipt has been updated, kindly pack material as ASAP and update. So basically ये लैंग्वेज नहीं आएगी, ये कंटेंट हट जाएगा क्योंकि ये तो इनवॉइस को हमने अपडेट किया है। सिमिलरली आप सेम इनवॉइस की कॉपी को आप यहाँ से भी एक्सेस कर पाएंगे। तो ये देखिए आपने यहाँ से एक्सेस किया, सेम PDF की कॉपी जो हमारी ईमेल पे ओपन हो रही थी वही हमारी व्हाट्सएप पर भी ओपन हो रही है।
Let's move to the database. So basically database structure कुछ इस तरह डिजाइन किया गया है। यहाँ पे समराइज डेटा मिल जाएगा एंड इसमें आपको डेटाबेस मिल जाएगा ओवरऑल। सो that कि मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ ऊपर चल के। तो नंबर ऑफ 1022 की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली आप देखेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक 1022 की ही एंट्री हो रखी है, जिसमें पहली एंट्री हुई थी 19 फरवरी 16:30:50 को, सेकेंड एंट्री हुई है 19 फरवरी 16:37:20 को। सो बेसिकली अपर साइड वाली जो एंट्री है आप देख पाएंगे LR copy transporter name missing है, क्योंकि हमने उस टाइम पे हमारे पास ये डेटा नहीं था। जब डेटा आया तो हमने डेटा अपडेट कर दिया। तो सिमिलरली आप देख पाएंगे आगे चल के स्टेटस में सिस्टम ने जो पुरानी एंट्री थी उसको नॉन एक्टिव कर दिया और नई एंट्री को एक्टिवेट कर दिया, सो that कि इन फ्यूचर कभी भी हमारे को वर्किंग करनी होगी तो हम इस लेटेस्ट डेटा पे वर्किंग करेंगे। Right guys, so I hope you like the concept, I hope you like the video. If you like, please subscribe my YouTube channel as well. Thank you sir, thank you so much, bye.